नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग यूपीपीसीएस एग्जाम 2022 के लिए CURRENT AFFAIRS TOP-50 का तीसरा सीरीज देखेंगे। इसके पहले दो सीरीज अपलोड कर दिया गया है, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से दोनों वीडियो को देख सकते हैं। ये आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का जो पहला प्रश्न है। यहाँ पे हाल ही में नियुक्त किए गए ब्रांड एम्बेसडर के संबंध में कौन सुमेलित है? तो यहाँ पे चार विकल्प दिया गया, इसमें आपको बताना है सही सुमेलित कौन सा है। तो पहला है तनिष्क कोटिया और रितिका कोटिया को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के लिए गुरुग्राम से ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया इनको, तो बिल्कुल सही है। फिर है ऋषभ पंत, तो इनको डिश टीवी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, ये भी सही है। शाहरुख खान को थम्सअप का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, ये भी आपका सही है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी सही है। दूसरा प्रश्न है, गर्भवती महिलाओं और नवजात शिशु के लिए सभी आवश्यक वस्तुओं को उपलब्ध कराने के उद्देश्य से केसीआर किट योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? तो यह शुरू किया गया है तेलंगाना राज्य सरकार के द्वारा केसीआर किट योजना। तीसरा प्रश्न है, यूक्रेन पर रूस द्वारा किए गए हमले के बाद किस बाल्टिक देश ने अपने देश में आपातकाल की घोषणा की है? तो लिथुआनिया ने आपातकाल की घोषणा की, ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री हेमानंद बिस्वाल का निधन हो गया? तो ये थे उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री जिनका भी हाल ही में जो है निधन हो गया है। और पांचवा प्रश्न है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक the great tech game shaping geopolitics and the destinies of nation ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक लिखा गया अनिरुद्ध सूरी के द्वारा, ये विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित नियुक्तियों में कौन सुमेलित है? तो पहला दिया गया सेबी की पहली महिला प्रमुख के रूप में माधवी पुरी बुच को नियुक्त किया गया है, सही आपका। फिर है आई के ई ए इंडिया के पहली महिला सीईओ सुजैन पुलवेरर हैं, ये भी सही है। और उसके बाद तीसरा है डिप्टी ऑफ आर्मी स्टाफ आपका चन्नीरा वंशी पोनप्पा को नियुक्त किया गया है, तो ये भी आपका सही है। और तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, उपर्युक्त सभी। और यदि सीडीएस पूछा जाए, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, तब आपका एम एम नरवणे को नियुक्त किया गया है दूसरा सीडीएस। पहले जो सीडीएस थे वह थे जनरल बिपिन रावत, जिनका अभी हाल ही में देहांत हो गया। उसके बाद दूसरे सीडीएस नियुक्त हुए हैं मनोज मुकुंद नरवणे। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही है, उपयुक्त सभी। सातवां प्रश्न है, भारत के बाहर किस देश में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी अपनी शाखा स्थापित करेगा? तो ये यूएई में यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में अपनी शाखा स्थापित करेगा कौन? तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि आईआईटी ने। आठवां प्रश्न है, हाल ही में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो यह है रोहित शर्मा। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कुंबलंगी गांव देश का पहला सैनिटरी पैड मुक्त गांव बना, यह किस राज्य में स्थित है? यह आपका केरल में स्थित है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दसवां प्रश्न है, हाल ही में भारत के लिए वनडे मैच में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाली महिला खिलाड़ी कौन बन गई हैं? तो यह है ऋचा घोष। ये विकल्प सही है। और 27 फरवरी से 10 मार्च के बीच बेलगाम, जो कि कर्नाटक में है, भारत और किस देश के बीच तीसरे संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन 2022 का आयोजन किया जा रहा है? तो धर्म गार्जियन युद्धाभ्यास आपका भारत और जापान के बीच होता है। तो ये ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला ई वेस्ट इको पार्क कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये आपका दिल्ली में बनाया जा रहा है। सी विकल्प सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें भारत को तैंतालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक जारी कौन करता है? तो यह जारी करता है US chambers US chamber of commerce, ये संस्था है जो कि जारी करती है यह सूचकांक। और इसमें पहले स्थान पे पूछा जाए कौन सा देश है, तो यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में पहले स्थान पे है। तो भारत का रैंक तैंतालीसवां है। अगला प्रश्न है, फरवरी 2022 में सिंगापुर में आयोजित सिंगापुर वेटलिफ्टिंग इंटरनेशनल में स्वर्ण पदक किस भारतीय खिलाड़ी ने जीता है? तो मीराबाई चानू ने, यानी कि ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है, यूक्रेन से भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया है? तो ऑपरेशन का नाम रखा गया था ऑपरेशन गंगा। ऑपरेशन गंगा के तहत यूक्रेन से भारतीय नागरिकों को वापस लाया गया। फिर है 18 से 19 जनवरी 2022 को आयोजित वर्ष 2022 की पहली ब्रिक्स शेरपा बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है?
तो चीन के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। सत्रहवां प्रश्न है, ग्रेविटी फाउंडेशन के ऊर्जा अवार्ड्स 2022 के पाँचवें संस्करण में business leader of the year award से किसे सम्मानित किया गया है? तो योहन पूनावाला को सम्मानित किया गया है। बी ऑप्शन सही है। अठारहवां प्रश्न आपका, हाल ही में खगोलविदों द्वारा अब तक की खोजी गई सबसे बड़ी रेडियो गैलेक्सी का नाम क्या रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है अल्सियोनस, अल्सियोनस गैलेक्सी इसका नाम रखा गया है। उन्नीसवां प्रश्न है, बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास मिलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यह विशाखापत्तनम में किया गया है इसका आयोजन। सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। बीसवां प्रश्न है, रमेश बाबू प्रज्ञानंद किस विश्व चैंपियन को हराने वाले अब तक के सबसे कम उम्र के शतरंज खिलाड़ी बन गए हैं? तो इन्होंने हराया है मैग्नस कार्लसन को। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। इक्कीसवां प्रश्न है, हाल ही में आईआईटी रुड़की के द्वारा किसान मोबाइल ऐप किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो उत्तराखंड में लॉन्च किया गया है किसान मोबाइल ऐप। और प्राइमरी और प्री प्राइमरी छात्रों को खुले में शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए किस राज्य में परम शिक्षालय पर शिक्षालय नामक ओपन एयर क्लासरूम प्रोग्राम शुरू किया गया है? तो पश्चिम बंगाल के द्वारा यह प्रोग्राम शुरू किया गया है। और मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा राष्ट्रव्यापी अभियान ऑपरेशन आहट की शुरुआत की गई है? तो आरपीएफ के द्वारा यह शुरुआत किया गया ऑपरेशन आहट, जिसमें मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए यह ऑपरेशन शुरू किया गया है। चौबीसवां प्रश्न है, फरवरी 2022 में संयुक्त राष्ट्र एवं विश्व बैंक के सहयोग से किस देश द्वारा वन ओशन समिट का आयोजन किया गया? तो फ्रांस के द्वारा वन ओशन समिट का आयोजन किया गया है। बी विकल्प सही है। पच्चीसवां प्रश्न है, हाल ही में हिलाल ए पाकिस्तान पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो बिल गेट्स को सम्मानित किया गया है हिलाल ए पाकिस्तान पुरस्कार से। छब्बीसवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा प्रशासन में सुधार के लिए प्रोजेक्ट सद्भावना की शुरुआत की गई है? तो असम राज्य सरकार के द्वारा प्रोजेक्ट सद्भावना की शुरुआत की गई है। बी विकल्प सही है। सत्ताईसवां क्वेश्चन देखते हैं कि गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा भारतीय तटरक्षक अपतटीय गश्ती वाहन परियोजना का पांचवां और अंतिम पोत वितरित किया, जिसका नाम है, तो इसका नाम है आईसीजीएस सक्षम। ये विकल्प सही हो जाएगा। आईसीजीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आई से हो जाएगा आपका इंडियन, सी से हो जाएगा कोस्ट और जी से हो जाएगा guard, Indian coast guard ship जो है आईसीजीएस का फुल फॉर्म होता है। तो आईसीजीएस सक्षम इसका नाम है।
अट्ठाईसवां प्रश्न है, हाल ही में उत्तराखंड के देहरादून में बनाए जा रहे लखवार बांध परियोजना को केंद्र सरकार की मंजूरी मिली है, यह किस नदी पर स्थित है? तो लखवार बांध यमुना नदी पर स्थित है। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 उर्दू भाषा के लिए किसे प्रदान किया गया है? तो उर्दू भाषा के लिए दिया गया चंद्रभान ख्याल को, ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और यदि पूछा जाए कि हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया है, तो यह पुरस्कार दिया गया है दया प्रकाश सिन्हा को। हिंदी भाषा के लिए दया प्रकाश सिन्हा को दिया गया है और दया प्रकाश सिन्हा और उनका जो है नाटक है सम्राट अशोक, तो सम्राट अशोक के लिए ही इनको हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। और यदि पूछे अंग्रेजी भाषा के लिए किन्हें यह पुरस्कार मिला है, तो नमिता गोखले को मिला है अंग्रेजी भाषा के लिए। और इनके उपन्यास का जो नाम है, अंग्रेजी का उपन्यास है थिंग्स टू लीव बिहाइंड। तो यहाँ पे आप उर्दू भाषा के लिए पूछा गया था तो चंद्रभान ख्याल, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, जनवरी 2021 में हुए नियुक्तियों को सुमेलित करें। एक तरफ दिया गया व्यक्ति और दूसरी तरफ उनका पद दिया गया है और आपको कोड से माध्यम से बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। तो विक्रम मिस्री, तो इनको जो है नियुक्त किया गया उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में, ये का हो जाएगा यहाँ पे चौथा। फिर है दिलीप संघानी, इनको इफ्को का अध्यक्ष बनाया गया है, बी का हो जाएगा तीसरा। और पुष्प कुमार जोशी, तो पुष्प कुमार जोशी को जो है एच पी सी एल के नए अध्यक्ष के रूप में इनको चुना गया है, सी का हो जाएगा दूसरा। और रघुवेंद्र तंवर को आई सी एच आर का अध्यक्ष बनाया गया है, डी का हो जाएगा पहला। चार तीन दो एक, चार तीन दो एक आप देख सकते हैं यहाँ पे पहला ही ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर एक सड़क नरेंद्र मोदी मार्ग का उद्घाटन किया गया है? तो यह सिक्किम में किया गया है, सी विकल्प सही हो जाएगा। और हाल ही में किस राज्य में सुराई इको टूरिज्म जोन और काकरा क्रोकोडाइल ट्रेन का उद्घाटन किया गया है? तो यह किया गया है उत्तराखंड में, डी विकल्प सही हो जाएगा। और किस राज्य सरकार ने विभिन्न राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय स्वास्थ्य योजनाओं की निगरानी के लिए एक स्वास्थ्य सेवा प्रबंधन केंद्र एच एस एम सी और राज्य में अस्पताल के बिस्तरों की दैनिक उपलब्धता की निगरानी के लिए जी E R M I S नामक एक वेबसाइट लॉन्च किया है?
तो यह लॉन्च किया गया है गुजरात राज्य सरकार के द्वारा। सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। निम्नलिखित में से किस संस्थान को Atal ranking of institute innovation achievement 2021 में शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो आईआईटी मद्रास को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, पेंशन भोगियों के लिए डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र प्रणाली शुरू करने वाला पहला राज्य हाल ही में कौन बना है? तो वह है उड़ीसा। और अगला क्वेश्चन देखते हैं कि डिजिटल किताबों, डिजिटल किताबें इनोवेशन फॉर यू और द इंजीनियस टकर्स किस संगठन द्वारा जारी की गई है? तो ये नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। नीति आयोग का सीईओ यदि पूछा जाए कि कौन है वर्तमान में, तो अमिताभ कांत वे नीति आयोग के वर्तमान में सीईओ हैं। और अभी हाल ही में नीति आयोग का उपाध्यक्ष के रूप में किनको चुना गया है? तो डॉक्टर सुमन के बेरी को नीति आयोग का अध्यक्ष अभी चुना गया है। और अध्यक्ष कौन होता है नीति आयोग का? तो प्रधानमंत्री होते हैं। तो प्रधानमंत्री वर्तमान में नरेंद्र मोदी, जो कि वह नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तकों में कौन सुमेलित है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं the turnover wizard saviour of thousands के लेखक हैं डॉक्टर अरूप राय चौधरी, सही है। India that is Bharat J Sai Deepak का है, ये भी सही है। अटल बिहारी वाजपेयी सागरिका घोष का है। तो यहाँ पे तीनों ही सही है, डी ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त सभी यहाँ पे सुमेलित हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य सरकार के द्वारा भागवत गीता और रामायण अनुसंधान केंद्र विकसित किया जा रहा है? तो यह पंजाब राज्य सरकार के द्वारा विकसित किया जा रहा है। हाल ही में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस में एक सौ दोवें सदस्य के रूप में शामिल हुआ है? तो है एंटीगुआ और बारबुडा। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और आईएससी का हेडक्वार्टर पूछा जाए तो हरियाणा के गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 2015 में भारत और फ्रांस के सहयोग से हुआ था। अगला क्वेश्चन है, संस्कृति मंत्रालय द्वारा भारत के गांवों का पहला सांस्कृतिक सर्वेक्षण कराने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो ऐप का नाम है मेरा गांव मेरी धरोहर। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत ने किस देश के साथ त्रिंकोमाली ऑयल टैंक फार्म विकसित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो श्रीलंका ने हस्ताक्षर किया है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 2022 को किस अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो कारीगर, मत्स्य पालन और जलीय कृषि के रूप में घोषित किया गया है वर्ष 2022 को।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, smart cities and academia towards action and research, इसे अंग्रेजी में शॉर्ट फॉर्म में एस डबल ए आर कहा जाता है। कार्यक्रम किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा यह शुरू किया गया smart cities and academia towards action and research कार्यक्रम। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय बजट 2022-23 में कितने मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क स्थापित किए जाने का प्रस्ताव है? तो चार। केंद्रीय बजट 2022-23 में देखा जाए तो चार मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क जो स्थापित किए जाने का प्रावधान है। दुनिया भर में अकेले उड़ान भरने वाली सबसे कम उम्र की महिला हाल ही में कौन बनी है? तो इनका नाम है जारा रदरफोर्ड। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और गणतंत्र दिवस 2022 के अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा मरणोपरांत किसे अशोक चक्र से सम्मानित किया गया? तो एसआई बाबू राम को जो है मरणोपरांत इनको अशोक चक्र से सम्मानित किया गया है। कब? तो गणतंत्र दिवस 2022 के अवसर पर। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक एंजल्स ऑफ कैलाश के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं सुवीरा प्रसाद। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अड़तालीसवां प्रश्न है, भारत डिजिटलीकरण कोष के लिए किस कंपनी ने भारतीय एयरटेल में एक बिलियन डॉलर तक निवेश करने की घोषणा की है? तो गूगल ने यह घोषणा किया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उनचासवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अगले पाँच वर्षों में पंद्रह लाख रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के लिए रोजगार मिशन कार्यक्रम शुरू किया है? तो छत्तीसगढ़ ने यह कार्यक्रम शुरू किया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अंतिम प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन टीकाकरण की पहली वर्षगांठ पर किसके द्वारा कोविड वैक्सीन पर एक डाक टिकट जारी किया गया? तो मनसुख मंडाविया के द्वारा यह डाक टिकट जारी किया गया। मनसुख मंडाविया कौन है? तो ये केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं मनसुख मंडाविया। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका CURRENT AFFAIRS TOP-50 का तीसरा सीरीज। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।